Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Lipids. तो देखो Lipids क्या होते हैं। Lipids जो होते हैं वो वाटर इनसॉल्युबल होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये है क्या, ये है सिंपल फैटी एसिड्स। अगर हम फैटी एसिड्स की बात करें तो फैटी एसिड्स क्या होते हैं, इनके अंदर कार्बोक्सिल ग्रुप होता है जो अटैच होता है किससे, आर ग्रुप से। यानी यहाँ पर हमारे पास कार्बोक्सिल ग्रुप है और ये किससे अटैच्ड है, ये अटैच्ड है आर ग्रुप से। ठीक है, अब ये आर ग्रुप क्या हो सकता है, ये आर ग्रुप हो सकता है मिथाइल, इथाइल और एक हाई नंबर की जो है वो कार्बन की, हाइड्रोकार्बन की चेन होती है, यानी कार्बन वन से कार्बन नाइनटीन तक जो है वो प्रेजेंट होते हैं, यानी हाइड्रोकार्बन की चेन काफ़ी लंबी हो सकती है इनके अंदर। अब देखो ये जो हाइड्रोकार्बन्स हैं ये कैसे होते हैं, ये नॉन पोलर होते हैं। अब ये जब नॉन पोलर होंगे तो फिर क्या होंगे, ये इनसॉल्युबल होंगे वाटर के अंदर। इसी वजह से Lipids जो होते हैं ना वो पानी में इनसॉल्युबल होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं एग्जाम्पल की। पाल्मिटिक एसिड में कितनी कार्बन की चेन होती है, सिक्सटीन कार्बन की। तो यहाँ पर लॉन्ग हाइड्रोकार्बन की चेन है, कार्बोक्सिल ग्रुप से जो है वो अटैच्ड है। ऐसे ही अरेकिडोनिक एसिड, इसमें ट्वेंटी कार्बन चेन होती है और इसमें भी कार्बोक्सिल जो है वो कार्बन से अटैच्ड होती है। तो ये है, अ, Lipids के कुछ एग्जाम्पल जो हमें ध्यान रखने हैं, important, palmitic acid, arachidonic acid. ठीक है, अब हम जो है वो Lipids की टाइप्स के बारे में बात करते हैं। अब देखो जो टाइप्स ऑफ फैटी एसिड है, अगर बॉन्ड्स के नेचर पे बात करें तो उस बेसिस पे फैटी एसिड्स दो तरह के होते हैं। एक होते हैं saturated fatty acids. Saturated fatty acids वो होते हैं जिनके अंदर क्या होता है, सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होता है, कोई डबल बॉन्ड नहीं होता। इसमें बस हमें एग्जांपल ध्यान रखने हैं, पाल्मिटिक एसिड और स्टीरिक एसिड। उसके बाद दूसरे आ जाते हैं unsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acid वो होते हैं जिसमें एक या एक से ज़्यादा डबल बॉन्ड देखने को हमें मिलते हैं, जिसमें एग्जाम्पल क्या है, ओलिक एसिड, लिनोलिक एसिड और लिनोलेनिक एसिड। ये है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। तो नेक्स्ट जो हम लिपिड देखते हैं वो है ग्लिसरॉल। तो ग्लिसरॉल भी क्या है, एक सिंपल लिपिड है। ठीक है, ग्लिसरॉल की अगर हम, अ, जो है वो बात करें तो यहाँ पर हम बोलें तो ये क्या है, ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन है। ठीक है, ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन यानी प्रोपेन और हमारे पास हाइड्रोक्सिल ग्रुप, प्रोपेन और हाइड्रोक्सिल ग्रुप, तीन हाइड्रोक्सिल ग्रुप, इसलिए बोलते हैं हम इसको ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन। अब होता क्या है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड आपस में एक दूसरे के साथ एस्टर बॉन्ड बनाते हैं और फिर क्या बनाते हैं, मोनोग्लिसराइड, डाईग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड्स। जैसे यहाँ पर अभी हम क्या बनाने वाले हैं, हम बनाएंगे मोनोग्लिसराइड। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर फैटी एसिड लेंगे। तो फैटी एसिड में क्या होता है, आर ग्रुप होता है और कार्बोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है, कार्बोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है। ठीक है, वाटर निकलेगा इनमें से, तो सी एच टू यहाँ पे O, C double bond O, ये एस्टर बॉन्ड है इनके बीच में। ठीक है, और यहाँ पर जो है वो बन जाएगा हमारे पास मोनोग्लिसराइड, ये बन गया मोनोग्लिसराइड, मोनोग्लिसराइड, और इसमें से वाटर जो है वो निकलेगा, ठीक है। तो ये मोनोग्लिसराइड बना। ऐसे ही अगर यहाँ पर हम दो जो है फैटी एसिड लगा दें, तब यहाँ पर हमारे पास सी ओ आर टू लगा देंगे, दो वाटर मॉलिक्यूल मिलेंगे, मोनो की जगह हम डाई लिख देते हैं, तो डाई ग्लिसराइड बना। ऐसे ही तीन लगाए तो हमारे पास ट्राई ग्लिसराइड मिल जाएगा, तीन वाटर मॉलिक्यूल निकलेंगे। जैसे यहाँ पर हम अभी देख रहे हैं ये ट्राई ग्लिसराइड के बारे में, ट्राई ग्लिसराइड का जो है ये स्ट्रक्चर बनेगा R one R two R three इस तरह से। तो हम कह सकते हैं कि ये जो होते हैं मोनो डाई ट्राइग्लिसराइड, इनको हम क्या बोलते हैं, फैट्स और ऑयल्स बोलते हैं इनके मेल्टिंग पॉइंट के बेस पे। यानी अगर ऑयल्स जो हैं इनका मेल्टिंग पॉइंट होता है लो, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमें एग्जांपल दिया है जेंजली ऑयल। तो ये हमने देखा कि ग्लिसरॉल जो है इसको हम क्या बोलते हैं, कैसे ग्लिसरॉल और फैटी एसिड के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, एस्टर बॉन्ड होता है। क्या बनाते हैं, मोनोग्लिसराइड, डाइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड बनाते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं, फैट्स और ऑयल्स बोलते हैं उनके मेल्टिंग पॉइंट के बेसिस पे। फिर हमने देखा कि ऑयल्स जो होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है, लो होता है। लास्ट में हम क्या इसके बारे में बात करेंगे, फॉस्फोलिपिड्स के बारे में। यानी कुछ लिपिड जिनमें फॉस्फोरस और फॉस्फोराइलेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, इनको हम बोलते हैं फॉस्फोलिपिड्स। ये जो फॉस्फोलिपिड्स होते हैं ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, सेल मेम्ब्रेन में। इस तरह से लिपिड बाइलेयर जो होती है वो हमने देखने को मिलती है, यानी ये हमारा हेड पोर्शन है, ये टेल पोर्शन है, तो इनको फॉस्फोलिपिड्स बोलते हैं। एग्जाम्पल क्या है इसमें, लेसिथिन। तो लेसिथिन का स्ट्रक्चर देखते हैं। देखो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हम दिख रहे हैं क्या है, यहाँ पर डाईग्लिसराइड प्रेजेंट है, यानी ग्लिसरॉल और फैटी एसिड जो है दोनों के बीच में एस्टर बॉन्ड था, तो क्या बना यहाँ पर, डाईग्लिसराइड बना। और नीचे ये जो ग्रुप हम देख रहे हैं इसको हम क्या बोलते हैं, फॉस्फोरिक एसिड, जिसका फॉर्मूला होता है H three P O four, ठीक है। तो फॉस्फोरिक एसिड प्रेजेंट है और ये वाला ग्रुप जो है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कोलीन ग्रुप, ठीक है। कोलीन ग्रुप, फॉस्फोरिक एसिड और डाईग्लिसराइड, ये सारे मिलकर बनाते हैं लेसिथिन। वहीं पे हम कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मूला क्या होता है, H twenty seven O, C twenty seven H forty six O, ये होता है कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मूला। इसमें हम देख रहे हैं यहाँ पर ये six carbon ring, six carbon ring, six carbon ring और ये फाइव कार्बन, तो three six carbon rings present होती हैं और one five carbon ring present होती है, और यहाँ पर कार्बन की साइड चेन जो है वो प्रेजेंट होती है। तो ये मिलके बना देते हैं कोलेस्ट्रॉल। तो ये था आज की क्लास का टॉपिक Lipids.